नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel FACT MASTER पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक भर्ती की। चूँकि एक लाख अठहत्तर हज़ार भर्तियां होनी हैं, जिसमें प्राथमिक शिक्षा के लिए और माध्यमिक शिक्षा के लिए यानी कि एक से पाँच तक और छः से आठ तक, नौ से दस तक, ग्यारह से बारह तक। तो इसके लिए पाठ्यक्रम अलग-अलग निर्धारित है और पाठ्य पाठ्यक्रम को थोड़ा सा सरल शब्दों में यहाँ पर केवल जो प्राथमिक शिक्षक के लिए है, यानी कि कक्षा से एक से पाँच तक के लिए, उसको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो आने वाले वीडियो हैं उसमें जो माध्यमिक शिक्षा के लिए है और जो इंटर तक के लिए है उसको अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल प्राथमिक शिक्षक के लिए अब अध्यादेश जारी कर दिया, कानून जारी कर दिया गया है। पिछला वीडियो आपने देखा होगा, उसमें जो अदर स्टेट के बच्चे हैं वो भी शामिल हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे पाठ्यक्रम की एक से पाँच तक के लिए। सरल भाषा में समझेंगे तो निश्चित रूप से पाठ्यक्रम आपको रट जाएगा और पाठ्यक्रम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो, हो जाता है किसी भी सिलेक्शन पाने के लिए, कोई भी सिलेक्शन पाने के लिए और कोई भी एग्ज़ाम निकालने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं एक से पाँच तक के लिए और सरल शब्दों में समझते हैं कि एक से पाँच तक के लिए क्या पाठ्यक्रम होना चाहिए। अगर पाठ्यक्रम को हम देखें यानी कि एक से पाँच तक के लिए, इस वीडियो में सिर्फ एक से पाँच तक के पाठ्यक्रम की बात हो रही है। इसमें कुल जो पेपर होंगे वो दो होंगे, कुल पेपर दो होंगे, जिसमें एक भाषा से संबंधित होगा और एक होगा आपका सामान्य अध्ययन से संबंधित। अगर भाषा की बात करें तो भाषा के भी दो भाग रखे गए हैं, भाषा के भी दो भाग रखे गए हैं। पहला भाग वन जिसमें अंग्रेजी आएगी और दूसरा भाग टू जिसमें hindi, उर्दू, बांग्ला, इन तीनों भाषाओं में से कोई एक भाषा रहेगी। तो निश्चित रूप से बहुत सारे अभ्यर्थियों की भाषा जो है hindi रहने वाली है। इसके अलावा उर्दू, बांग्ला कोई भी एक। और जो भाग एक होगा यानी कि जो अंग्रेजी का पार्ट होगा भाषा के अंतर्गत अंग्रेजी का पार्ट, ये 25 अंक का होगा और 25 प्रश्न इसमें रहने वाले हैं। दो घंटे का पेपर होगा भाषा का। अंग्रेजी का जो पोर्शन होगा यानी भाग वन, उसमें 25 अंक रहेंगे 25 प्रश्नों के लिए। और hindi का जो पोर्शन होगा, hindi या उर्दू या बांग्ला, उसका जो पोर्शन होगा उसके लिए 75 अंक और 75 प्रश्न जो है निर्धारित हैं, यानी कि प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक होगा, यानी कि कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और 100 प्रश्नों में 100 अंक आपको मिलेंगे। और इस भाषा की जो परीक्षा होगी इसमें कम से कम 30% जो है अंक लाना अनिवार्य होगा।
इसमें किसी प्रकार की कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। जो bpsc की तरफ से इन्होंने जो पूरा पाठ्यक्रम जारी किया गया था, ये पूरी जो डिटेल है वहीं से हम हमने ली है। उसमें साफ साफ लिखा है कि भाई भाषा की जो परीक्षा होगा उसमें तीस परसेंट जो है अनिवार्य होगा और किसी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। तो भाषा का जो पाठ्यक्रम है वो आपको समझ में आ गया होगा कि भाषा में दो भाग होंगे। पहला भाग होगा अंग्रेजी का, दूसरा भाग होगा तीन भाषाओं का। इन तीन भाषाओं में से कोई भी आप एक चुन सकते हैं। दो घंटे की परीक्षा होगी। अंग्रेजी सिर्फ 25 प्रश्न आएंगे और 25 अंक के आएंगे। hindi 75 अंक की आएगी, उर्दू hindi उर्दू बांग्ला कोई भी 75 अंक की आएगी, 75 प्रश्न होंगे, यानी कुल मिला के 100 प्रश्न होंगे और उसमें 30 परसेंट अनिवार्य है और किसी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अब बात करते हैं दूसरे पेपर की, यानी कि सामान्य अध्ययन की। दोस्तों, जो सामान्य अध्ययन का प्रश्न होगा, प्रश्न पत्र होगा, उसमें 120 अंक, 120 प्रश्न रहेंगे 120 अंकों के, और ये भी दो घंटे का पेपर होगा। इसमें थोड़ा सा डिटेल दिया है इन्होंने कि जो एस सी आर टी है उससे संबंधित जो प्राथमिक विद्यालय में जो जो भी पढ़ाया जा रहा है, यानी जो भी उनकी किताबें हैं वहाँ से संबंधित होंगे, लेकिन जो उनका स्तर रहेगा वो ट्वेल्थ तक का रहेगा। इन्होंने ये चीज़ स्पष्ट कर दी है कि एस सी आर टी की जो पाठ्यक्रम है प्राथमिक विद्यालय का, वहाँ से प्रश्न होंगे, लेकिन जिस उसका स्तर जो रहेगा वो इंटर स्तर तक रहेगा। अब देखिए, इन्होंने पूरा डिटेल ये दिया है कि सामान्य गणित और इसके अलावा reasoning, general awareness, GA, general science, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, और यहाँ पर हिस्ट्री से इंडियन नेशनल मूवमेंट ये पोर्शन लिया है, जियोग्राफी, इसके अलावा भूगोल और पर्यावरण। तो ये चीज़ें इन्होंने स्पष्ट की। जो 120 प्रश्न होंगे वो math, reasoning, GA, science, social science, Indian national movement, भूगोल और एनवायरनमेंट से रिलेटेड होंगे। और ये प्रश्न पत्र होगा दो घंटे का, यानी कि दो प्रश्न इसमें प्राथमिक शिक्षा के लिए आपको दो परीक्षाएं देनी है, दो दो घंटे की। पहली भाषा की, अर्हता की, उसमें जो है अंग्रेजी आएगी, 25 प्रश्न आएंगे 25 अंक के, और hindi उर्दू बांग्ला में से कोई एक वो आएगी 75 अंक की, वो 75 प्रश्न होंगे, 30 परसेंट अनिवार्य होगा और कोई भी नेगेटिव उसमें मार्किंग नहीं है। ये जो पाठ्यक्रम उन्होंने दिया है उसमें ये स्पष्ट नहीं किया है कि सामान्य अध्ययन का जो दूसरा पेपर होगा इसमें निगेटिव होगी या नहीं होगी, लेकिन ये जो पेपर है इसमें में भी मान के चल सकते हैं इसमें सामान्य अध्ययन में जो दो घंटे का 120 प्रश्न आएंगे, इसमें निगेटिव मार्किंग जरूर होगी। तो इसमें जो टॉपिक हैं, सामान्य विज्ञान का है, जनरल अवेयरनेस का है, रीजनिंग का है, इंडियन नेशनल मूवमेंट, ज्योग्राफी और पर्यावरण का है। दोस्तों, इसमें सधे हुए और फैक्चुअल प्रश्न आएंगे। यदि आप हमारे साथ जुड़े रहे तो निश्चित रूप से आपको जो वीडियो मिलेंगे उनसे आपको वैल्यू मिलेगी और निश्चित रूप से प्रत्येक वीडियो कोई ना कोई अंक दे के आपको जाएगा। फिलहाल उम्मीद करता हूं कि ये प्राथमिक शिक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो आप समझ गए होंगे। comment बॉक्स में comment करिएगा, किसी भी समस्या के लिए कोई भी एक चीज़ आपको ना समझ में आई हो तो आप comment बॉक्स में उसको बता सकते हैं। और जो आपका माध्यमिक शिक्षा का syllabus है उसको भी डिटेल के साथ जल्दी उसका वीडियो भी मैं डालूंगा और उम्मीद करता हूं कि आप एक अच्छे स्तर की और अच्छी तैयारी करेंगे और निश्चित रूप से बिहार शिक्षक भर्ती में सेलेक्ट होंगे।